तो आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। तो यार आज आज हम पढ़ने वाले हैं यूनिट वन, ठीक है। तो ये यूनिट वन जो हम पढ़ने वाले हैं ये है सिंपली आपका AI और एमएल मशीन लर्निंग का बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो इसमें हम यूनिट बाय यूनिट जाएंगे, ठीक है। मैंने टॉपिक बाय टॉपिक भी कवर कर रखा है और यूनिट बाय यूनिट भी कवर कर रखा है। आपको जैसा अच्छा लगता है आप उस तरीके से सर्च करिए, आपको वहाँ पर प्लेलिस्ट में टॉपिक मिल जाएंगे, ठीक है। तो यूनिट बाय यूनिट हम जाएंगे तो उसमें फ़ायदा ये रहेगा कि हमें एक्स्ट्रा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हमें देखेंगे जो यूनिट पर हमारा इंपॉर्टेंट लगता है हमें और जो आ सकता है, ठीक है, जो क्रक्स है इग्नू में वही पूछेगा जो क्रक्स है, ठीक है। तो हम क्रक्स क्रक्स पढ़ते जाएंगे और जो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है उसको हम छोड़ देंगे, ठीक है। तो जो मेन मेन टॉपिक है उसको हम कवर करते जाएंगे और उसको जो जो लेस इंपॉर्टेंट है उसको हम छोड़ देंगे। तो इस तरीके से हम इसमें बढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं, चलो। तो आज का टॉपिक है हमारा types of AI, ठीक है। तो types of AI में किस कौन कौन आते हैं वे देख लेते हैं। तो इसमें है आपका types of AI और इसमें एक दूसरा टॉपिक है Concept of Intelligence, ठीक है। और तो इन दोनों को हम देख लेते हैं। अगली वीडियो हम देखेंगे टर्निंग मशीन और डिफरेंस क्या है, कंपैरिजन क्या है AI, एमएल और डीप लर्निंग में, ठीक है। तो वो देखते हैं। तो इसमें क्या है, तो यार पहले तो है types of AI में ANI, इसमें तीन तीन आते हैं, ANI, दूसरा आता है AGI, तीसरा आता है ASI, ठीक है। तो ANI मतलब क्या, ANI मतलब artificial narrow intelligence. Narrow intelligence मतलब जो छोटा है, दिमाग में छोटा है। दूसरा आता है आपका AGI, इसको हम जनरल इंटेलिजेंस कहते हैं। ए मतलब आर्टिफिशियल, उसको हम नहीं भी इस्तेमाल करेंगे चल जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो मेन मेन है वो पढ़ते हैं। GI मतलब जनरल इंटेलिजेंस, तीसरा आता है आपका सुपर इंटेलिजेंस, इसको हम SI भी कह रहे हैं, ठीक है, ASI। तो अगर मैं बहुत सिंपल भाषा में बात करूँ, बहुत सिंपल भाषा में, तो हम कह सकते हैं कि नैरो इंटेलिजेंस मतलब कि उसकी बस आ, आ, कह सकते हैं बच्चा है, ठीक है। जनरल इंटेलिजेंस कह सकते हैं कि एक बड़ा आदमी है जो उस चीज़ को समझता है और सीख सकता है। और जहाँ हम कहते हैं सुपर इंटेलिजेंस मतलब कि वो ह्यूमन इंटेलिजेंस को सरपास कर देता है। हम कह सकते हैं कि वो साइंटिस्ट है, या फिर हम कह सकते हैं एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी पर्सन है, फॉर एग्जांपल कि आइंस्टाइन है, ठीक है। तो इस तरीके के हम कैटेगरी दे सकते हैं, बच्चा, एक जवान आदमी, नॉर्मल पर्सन और तीसरा आइंस्टाइन, ठीक है। तो इस तरीके से हम उसको जनरलाइज कर सकते हैं, या आइंस्टाइन से भी तगड़ा, क्योंकि आइंस्टाइन तो नई डिस्कवरी कर सकता है, लेकिन उसके पास बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पावर है ऑन एवरी लेवल, ठीक है। बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम वो चुटकी में सॉल्व कर सकता है। तो इस तरीके से हम कर सकते हैं। लेकिन अगर उसको जनरल डेफिनेशन देखें जो एग्जाम में पूछी जाएगी तो हम इस तरीके से लिखेंगे नहीं, अपने समझने के लिए हम हमने समझ लिया है। लेकिन अगर artificial intelligence को हम कहें तो ये एक नैरो रेंज ऑफ एबिलिटी है, ठीक है, बहुत छोटी इसमें एबिलिटी होती है। इसे फिक्स डोमेन मॉडल होता है, ठीक है, आपका सब कुछ फिक्स होता है, जो भी आपको प्रोग्रामर ने प्रोवाइड कर रखा है वही आप कर सकते हो, सोच सकते हो। दूसरा, आप लर्न कर दो जो भी थाउजेंड लेबल एग्जाम्पल्स हैं, आपको आपके अंदर हज़ारों एग्जाम्पल फिल कर कर दिए जाएंगे, ठीक है, उनमें से आपको लर्न करोगे आप। तीसरा आता है आपको knowledge not transfer to other task, जो आपकी नॉलेज इसमें है वो इसमें ही रहेगी, कोई दूसरे टास्क में आप उसको अप्लाई नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैंने एक प्रोग्राम है, ठीक है, मैं मुझे बनाना है एक नैरो इंटेलिजेंस, तो मैं क्या किया, बहुत सारे मैंने डायग्राम वो डायग्राम लिए सनसेट के, ठीक है, सनसेट जब होता है उस समय के मैंने डायग्राम लिए और मैंने उसमें फीड कर दिए, ठीक है। अब मैंने उसको एक उसमें हज़ारों मैंने डायग्राम फीड कर दिया, एग्जांपल दे दिया उसको। अब मैंने कहा कि ये आफ्टरनून है, तुम बताओ कि इसमें और इसमें क्या क्या सिमिलरिटीज़ हैं और क्या क्या डिफरेंसेस हैं। तो आर्टिफिशियल नैरो इंटेलिजेंस वो नहीं बता पाएगा। ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, ठीक है। आजकल की जो AI है, जो आजकल AI हम देखते हैं फॉर एग्जांपल के लिए यूट्यूब में या फिर जो और भी एल्गोरिथम इस्तेमाल करते हैं बेसिक जो वेबसाइट्स में या फिर कहीं पर भी, तो वो नैरो इंटेलिजेंस पे बेस्ड है, ठीक है। अब जनरल इंटेलिजेंस क्या है, इसको हम फ्यूचर AI भी कहते हैं, ठीक है। जब भी कॉन्सेप्ट आएगा फ्यूचर AI या फिर जनरल इंटेलिजेंस, ये दोनों कोरिलेटेड है, ठीक है, दोनों इंटरचेंजेबल हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये क्या है कि same level of human intelligence, ये ह्यूमन इंटेलिजेंस के सेम लेवल पर काम करता है। इसमें सेल्फ लर्निंग एबिलिटी होती है, ठीक है, ये लर्न कर सकता है कुछ अनस्ट्रक्चर्ड डाटा से, कुछ एग्जांपल से या फिर अनस्ट्रक्चर्ड डाटा से, ठीक है। आपने कुछ इसको एग्जांपल दिया उसमें से अपने आप खुद सीख लेगा और सीखते जाएगा, ठीक है। तीसरा, ये ट्रांसफ़र कर सकता है नॉलेज को कोई नए टास्क में या डोमेन्स में। एग्जांपल के लिए आ, जैसे कि मैंने बोला था कि एक आपने पिक्चर दिखाई उसको सनसेट की और फिर आपने पिक्चर दिखाई उसको सन आफ्टरनून की, तो जो आपका जनरल इंटेलिजेंस होगा वो आराम से समझ जाएगा कि आ, कौन सी पिक्चर क्या है और क्या क्या बात में टॉपिक किस बारे में बात की जा रही है और क्या है पूरा कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है, वो समझ जाएगा। लेकिन नैरो इंटेलिजेंस कंपेयर नहीं कर पाएगा, वो बिल्कुल ही बिल्कुल ब्लैंक हो जाएगा, ठीक है उसमें। तो ये फ्यूचर की आई है, जनरल इंटेलिजेंस हमारी फ्यूचर की AI है जो हम हम फ्यूचर में देखेंगे, ऐसा बोला जाता है, ठीक है। लेकिन ये फॉर एग्जांपल के लिए मिलिट्री इसका इस्तेमाल करती है। फॉर एग्जांपल ड्रोन उड़ाने में जो हैवी ड्रोन होते हैं, मिलिट्री के ड्रोन ड्रोन होते हैं, ठीक है, उसकी जो इंटेलिजेंस होती है वो बहुत अच्छी होती है, सेल्फ लर्निंग एबिलिटी होती है उसमें, वो अपने आप चौबीस घंटे वो आ, आ, किसी कंट्री की, ठीक है, मतलब इंक्वायरी कर सकती है, वहाँ पर सब कुछ देख रेख कर सकती है, ठीक है। और पिन पॉइंट उसको जो आपने काम उसमें अंदर फीड कर रखा है वो उसमें से देख सकती है, उसमें से लर्न करके वहाँ पर आपको सेंड भी कर सकती है। तो ये जनरल इंटेलिजेंस इस्तेमाल होता है, ठीक है। ये फ्यूचर, मतलब फ्यूचर AI कहने का मतलब है कि अभी जनरल पब्लिक के हाथ में ये पावर, ये जनरल इंटेलिजेंस नहीं दी गई है, ठीक है। तीसरा आता है आपका सुपर इंटेलिजेंस, इसको हम ASI भी कहते हैं। ये एक हाइप एक हाइपोथेटिकल AI है, मतलब जहाँ मशीन सेल्फ अवेयर बन जाती है ताकि वो ह्यूमन की इंटेलिजेंस को सरपास कर सके या बिहेवियर जो एबिलिटी है उनको सरपास कर सके, उसको हम कह सकते हैं कि super intelligence A A S I, ठीक है। इसमें क्या होता है, it is better in everything than human, ये हर चीज़ में अच्छी है ह्यूमन से और कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है। जैसे कि इलॉन मस्क ने भी कहा है कि इसको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा एडवांस है।
तो अब आता है हमारा Concept of Intelligence. कौन कौन से कॉन्सेप्ट है इंटेलिजेंस में, ये भी हमारा AI के अंदर ही आता है, जो पहली यूनिट है इसकी, ठीक है, जो हम पहले यूनिट पढ़ने वाले हैं, जो भी हमारी MCNU की पहले यूनिट है, जिसमें इंट्रोडक्शन टू artificial intelligence है। इसमें कंपोनेंट्स भी आते हैं, क्या कंपोनेंट है इंटेलिजेंस के, हम आप किस तरह कह सकते हो कि ये इंटेलिजेंस के कंपोनेंट क्या है, ठीक है। तो एग्जाम में आ सकता है दो या पाँच मार्क्स का, तो पता होना चाहिए, ठीक है। बेसिक भी चीज़ें बहुत ईजी है। इसमें पाँच मेन चीज़ें होती हैं। पहला रोट लर्निंग, आप रट के सीखते हो, बहुत सिंपल में, ठीक है। लर्निंग बाय इंस्ट्रक्शन, आप प्रोग्राम ने कुछ फीड कर दिया तो आप सीखोगे। लर्निंग बाय एनालॉगी मतलब मल्टी डायमेंशनल, मतलब आपने कोई सेंटेंस डाल दिया, उसको सेंटेंस को रीड कर लेगा, समझ लेगा। फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पर देखा, life is a full of chocolate box, you never know what you got, ठीक है, आपको नहीं पता आप कब क्या चाहोगे, तो ये आपने फीड कर दिया, वो अपने आप समझ जाएगा क्या लिखा है, ठीक है। लर्निंग बाय इंडक्शन मतलब स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशन से कंक्लूजन निकालना, ये ह्यूमन के पास होती है, उसमें कोई वो स्पेसिफिक चीज़ देखता है। फॉर एग्जांपल सनसेट है तो वहाँ पर वो कंक्लूजन निकालेगा कि अच्छा सनसेट हो रहा है, सूरज डूब गया है, देखो कितना सुंदर बन गया, वो अपने आप कंक्लूजन निकाल सकता है। तो वैसे ही ये एक एबिलिटी आपने अपने कंप्यूटर को दे दी तो उसको आप लर्निंग बाय इंडक्शन कह सकते हो। लर्निंग बाय डिडक्शन का मतलब है कोई स्टेटमेंट से कंक्लूजन निकालना। मान लीजिए कोई स्टेटमेंट है, उससे आपने कंक्लूजन निकाल लिया। फॉर एग्जाम्पल आपने एस वन देखा है तो आपने कहा कि वहाँ चोरी हुई, फिर आपने एस टू दिया, आपने कहा कि राम वहीं था, तो आपने कंक्लूजन निकाल लिया कि राम ने ही चोरी की होगी। तो ये हमारा क्या है, लर्निंग बाय डिडक्शन। तो यार यही था हमारा लर्निंग बाय डिडक्शन। तो यार यहाँ पर हमारा दो टॉपिक ख़त्म होते हैं। पहला टॉपिक हमारा है आपका types of AI, दूसरा टॉपिक हमारा Concept of Intelligence. जो मैंने दो टॉपिक बता रखे हैं, ठीक है, ये स्टार्टिंग है। आगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हमने कवर कर रखे हैं। फॉर एग्जांपल के लिए कंपैरिजन किया है बिटवीन AI, ML, ठीक है, और DL मतलब AI, मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग। फिर आपने बात कर रखी है यहाँ पर किस तरीके से लर्निंग हो सकती है फीडबैक के द्वारा, ठीक है। ये मशीन लर्निंग कॉन्सेप्ट है, लेकिन आपको AI पता होना चाहिए। फिर एप्लीकेशन क्या है AI का, टाइप्स ऑफ एजेंट्स क्या है, इंटेलिजेंस एजेंट्स क्या होते हैं, ये सब हमने कवर कर रखे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिर्फ इसका पार्ट वन है, ठीक है। या फिर आप इसका टॉपिक भी लेके लेके चल सकते हैं। आगे हमने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर कर रखी हैं, प्लीज़ जाके आप प्लेलिस्ट में जाके आपको मिल जाएगी, बस AI by let's learn ऐसे आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो आपको टॉपिक मिल जाएंगे। यहाँ पर चैनल पर जा सक जाके आप प्लेलिस्ट में आप देख सकते हो, यहाँ पर नीचे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी AI के द्वारा, ठीक है, जो भी AI रिलेटेड मटेरियल है। या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यार बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको प्लीज़ आप पढ़िए और कवर करिए, क्योंकि यहाँ पर हमने बेस्ट तरीके से, अच्छे तरीके से आपको चीज़ सबको एक्सप्लेन कर रखी है। और अगर आप सिनॉप्सिस बना रहे हो या आपने सिनॉप्सिस कंप्लीट आपको बनाना है या आपने कंप्लीट कर लिया है तो उसकी वीडियो भी आपको मिल जाएगी, कैसे बनाना है, क्या इसके इंस्ट्रक्शन है, सब आपको यहाँ पर आ, मिल जाएगा। बस आपको टाइटल डालिए और आपको यहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो यार इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपको पार्ट सेकंड में। Thank you.